अरमान मॉर्निंग। सबसे पहले तो बताइए महत्वपूर्ण ट्रिगर्स आज के लिए और खबरों के दम पर कहाँ एक्शन है।
जी गुड मॉर्निंग। ट्रिगर्स के हिसाब से सबसे पहले कावेरी सीड्स, यहाँ पर बोर्ड बैठक में शेयर बायबैक पर विचार किया जाएगा। श्याम मेटालिक्स, यहाँ पर बोर्ड बैठक में क्यूआईपी के इशू प्राइस पर विचार किया जाएगा। एक्स डेट है नेस्ले इंडिया में, जहाँ जहाँ पे स्टॉक स्प्लिट है रुपीज़ टेन से रुपीज़ वन का, और कैबिनेट की कैबिनेट की टेन थर्टी पर मीटिंग भी है। खबरों के हिसाब से ग्रासिम, यहाँ पर बोर्ड बैठक में राइट इशू के टर्म्स को मंजूरी मिलती हुई दिखी है। 2.2 करोड़ राइट शेयर इशू किए जाएंगे, जो कि अगर प्राइस देखें 1812 का है, जो कि मौजूदा भाव से अगर आप देखें तो 12.4 परसेंट डिस्काउंट पर है और इशू 17 से 23 जनवरी तक खुला रहेगा। BCL industries, Gulshan poly, Indian glycols और ऐसी शुगर stocks यहाँ पर आदि आपको ध्यान रखना है, क्योंकि ओएमसीज ने मक्के से बने इथेनॉल के लिए इंसेंटिव बढ़ाया है। इंसेंटिव में 5.8 रुपये प्रति, लगभग 5.8 रुपये प्रति लीटर की बढ़ोतरी की गई है। बजाज ऑटो की बात करें तो वहां पर 2024 चेतक ईवी वो लॉन्च करें, वो लॉन्च की है और two wheeler EV two variants उसके साथ जो है ये मिलेगी। फंड एक्शंस की बात करें तो सनटेक रियलिटी, यहाँ पर पब्लिक शेयर होल्डर में म्यूचुअल फंड ने लगभग अब देखें टू परसेंट के आसपास हिस्सेदारी यहाँ पर बेची है अंत में, और ये ओपन मार्केट के जरिए दो जनवरी को घटाई है हिस्सेदारी।
ऑलराइट, साथ ही अरमान ये भी बता दीजिए कि Q3 अपडेट्स कैसे आए हैं कंपनियों के और कैसे कैसे रहे हैं, जरा डिटेल बता दीजिए।
बिल्कुल, बिजनेस अपडेट्स में सबसे पहले Dabur, यहाँ पर Q3 के अपडेट की बात करें तो आय mid to high single digit से बढ़ेगी। वहीं यार आप वहीं आप एचपीसी में record mid single digit growth का अनुमान भी यहाँ पर है और उसी के साथ साथ ग्रामीण मांग में ग्रोथ अभी भी अर्बन मांग से कम है। L&T Financial Holding, यहाँ पर अगर आप रिटलाइजेशन देख बात करें तो वहाँ पर 91 परसेंट आता हुआ दिखा है, जो कि 64 परसेंट था रियलाइजेशन। और रिटेल डिसबर्समेंट की बात करें तो वहाँ पर 25 परसेंट की बढ़ोतरी है। RBL Bank डिपॉजिट्स यहाँ पर 13 परसेंट बढ़कर आए हैं, एडवांसेज में 20 परसेंट की बढ़ोतरी है। जम्मू एंड कश्मीर बैंक, यहाँ पर बिजनेस में लगभग 12 परसेंट के आसपास की बढ़ोतरी है, डिपॉजिट्स 9 परसेंट बढ़कर आते हुए दिखे हैं। और अंत में उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक, यहाँ पर इनका जो लोन पोर्टफोलियो है वहाँ पर इकतीस परसेंट की बढ़ोतरी है और कासा रेशियो 19.9 परसेंट से थोड़ा सा बढ़कर 20 परसेंट पर आता हुआ दिखा है।